हरी हूं सभी दर्शकों को कुमारनायक अंकोला यूटीब चानल में स्वागत हैं दोस्तों आज मैं अपने शूस का सोल जो है उसका रिसोल करने याने की सोल का रिपैर बोल सकते हैं या रिट्रेड और नया रंबर चाड़ाने का बहुत आसान तरीका करके दिखाता हूं एक्चुली कहना हम लोग पॉस्टली शूस सैंडल्स लेते हैं उसके कंटिनेस यूज से उसका सोल जो है गिस जाता है मगर उपर से देखे तो एकदम अच्छा दिखता है इससे हम लोगों को उसे बाहर फेंकने के लिए मन नहीं करेगा तब आप लोग ये मेरा वीडियो दे किपने के बाद मेरा वीडियो को एक लाइक कीजिए और चानल को शेर एंड सब्सक्राइब करने के लिए आप से मैं सभी से रिकुष्ट करता हूँ चलिए दोस्तों अब हमारे शूस का री सोल या रिपार करने का आसन तरीका दिखाता हूँ दोस्तों देखिए पहले एक पेपर के ऊपर शूस रखके पैंसिल से आउटलाइन मार्किंग कर रहा हूँ इससे टायर शॉप में जाके इसी साइज का कट पीस लाने के लिए हेल्प होता है अभी टायर पीस लेके आने के लिए मेरे गाउं में उपली जाने वाले नैश्टल हाइवेई बाले गोली क्रोस पे एक टायर शॉप है वहाँ मैं जा रहा हूँ ओन टायर से इसी तरह आपके गाउँ में भी टायर शॉपस रहेंगे वहां से आप shoes का sol लगाने के लिए tire के cut piece लेके आईए अभी tire shop में मोटा सा 2 piece मिला है उसमें से उपर वाला पतला सा piece में मेरे काम के लिए इस्तिमाल कर रहा हूँ देखिए अभी अब मैं tire piece के उपर shoe रख के pencil के सहायता से marking कर लेता हूँ इस तरह मैं दोनों टायर पीस के उपर मार्किंग कर रहा हूँ ताकि कटिंग करने में मुझे आसाल हो जाएगा अब टायर पीस कट करने के लिए मेरे घर में रहने वाला एक चार को लिया उससे ठीक मार्किंग लाइन के उपर से कट करते जाता हूँ इस तरह दोनों शूस के लिए दो टायर पीस ठीक उसी साइज के मुताबिक कट कर लिया कि हाड़ वर शॉप में मिलने वाला श्रीक वर ही ट एक एक गोंद यानि की अड़े जिव इस्तिमाल करेंगे यह डपा ओपन करने के बाद इसे एक श्टिक लेकर ठीक से मिक्स कर लेना चाहिए देखिए अभी यह मिक्स कर रहा हूँ मिक्स किया हुआ गोंद को टायर पीस और शूस के नीचे वाले हिस्से पे जी तरह लगाए अभी देखिए मैं किस तरह लगा रहा हूँ गोंद दोनों पे डालने के बाद दस सकेंड टाइम चोड़िए उसके बाद दोनों हाटों पे वह लेकर आप इसी तरह फिक्स कर सकते हैं देखिए कैसे मैं aottaj कर रहा हूँ देखिए दबाना चाहिए दोनों मिलाने के बार थोड़ा pressure डाला चाहिए अपने हाटों से pressure डालने के बार वो गम fix हो जाता है मुझे दोनों हाटों से force लगाने के बार अब अभी मैं क्या करता हूँ एक दिन के लिए उसके उपर एक बड़ा वजन यानि की ब्रिक्स रख रहा हूँ देखिए ठीक उसी उसके उपर ही ब्रिक्स रखना चाहिए क्योंकि वो ठीक से फिक्स हो जाए और एक शूस का भी इसी तरह हो करके बड़ा वजन उसके उपर रखे के 24 घंटा या एक दिन र जो देखिए ठीक 24 गंटे के बाद उसके ऊपर रखा हुआ वेट जो है अभी निकल रहा हूँ अब यह कईसे दिख रहा है आप खुद ही एक बार ठीक ठाक से देख लेजिए यह जो रिसोलिंग काम के लिए बस पचास से भी कम रुपे लगते हैं और हजार रुपे से भी ज लाइक करके मेरे चानल को शेर एंड सबस्क्राइब कीजिए अब तक यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद